हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी विद भूषण पर। आशा करता हूं कि आप सब लोग बहुत बेहतरीन होंगे। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपको आने वाले दिनों में बहुत ही कुछ खास चीज़ें देखने को मिलने वाली है। अगर आप भी scholarship फॉर्म डाले हैं या फिर डालने वाले हैं आने वाले समय में, तो आप लोगों के लिए ये जानकारी बहुत ही बेहतरीन रहने वाली है। इसमें कई सारे बदलाव आपको देखने को मिलेंगे आने वाले समय में। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे दे पा देख पा रहे हैं कि तीन October दो हज़ार तेईस की खबर है। अब आपका बायोमेट्रिक हाजिरी के बिना आपको scholarship नहीं दी जाएगी। तो इस पर पूरी वीडियो आपको देखने को मिल रही है। तो इससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि हमारे इस चैनल के माध्यम से आपको नई जानकारी के साथ साथ कुछ क्लासेस भी आपको देखने को मिलती है। तो चरणबद्ध तरीके से कॉलेजों को इसको लागू करना होगा। ये लखनऊ की खबर है, लखनऊ से ये प्रकाशित की गई है। राज्य सरकार छात्रवृत्ति के नाम पर होने वाले फर्जीवाड़ा को रोकने के लिए आधार आधारित बायोमेट्रिक उपस्थिति अनिवार्य करने जा रही है। तो ये आने वाले समय में आपको देखने को मिलेगा कि आप जो है आधार बायोमेट्रिक के माध्यम से ही आपको जो पचहत्तर प्रतिशत उपस्थिति दर्ज करानी होगी, तभी आपको scholarship मिल पाएगा। तो अगले साल से सभी स्कूल कॉलेजों में इसे अनिवार्य रूप से लागू करने की तैयारी है। तो आने वाले समय में जो भी विद्यार्थी कक्षा नौवीं में जाएंगे या फिर दसवीं या ग्यारहवीं बारहवीं, जिस भी किसी कक्षा में आप जाने वाले हैं, तो आपके लिए यह अनिवार्य रहेगा कि अगर आपको scholarship चाहिए तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंटेज आपको अनिवार्य देना पड़ेगा अपनी हाजिरी को। तो अगले साल से सभी स्कूलों और कॉलेजों में ये आपको देखने को मिलेगा, बायोमेट्रिक आपको देना पड़ेगा, ये अनिवार्य है। उपस्थिति आपकी, अटेंडेंस आपकी पचहत्तर परसेंट होनी चाहिए। समाज कल्याण विभाग के एक अधिकारी ने सोमवार को बताया है कि राज्य सरकार पात्र छात्रों को हर संभव सुविधा देना चाहती है, इसलिए छात्रवृत्ति शुल्क प्रतिपूर्ति के लिए बायोमेट्रिक उपस्थिति की व्यवस्था की जा रही है। इसे चरणबद्ध तरीके से लागू करने के लिए दो साल का समय दिया गया है। इसे लागू करने के लिए समय सारणी जारी कर दी गई है। राज्य सरकार हर साल करीब पचास लाख छात्राओं को छात्रवृत्ति प्रदान करती है। दसमोत्तर कह लीजिए या फिर ग्यारह से ऊपर जो भी कक्षाएं आती हैं। छात्रवृत्ति पाने के लिए समाज कल्याण विभाग के कक्षाओं में विद्यार्थियों की, यानी जिस भी किसी कक्षा में आपने एडमिशन लिया है तो आपको पचहत्तर प्रतिशत, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि उपस्थिति आपकी अनिवार्य होनी चाहिए। इससे कम उपस्थिति अगर आपकी आती है तो आपको छात्रवृत्ति का लाभ नहीं मिल पाएगा। तो पहले चरण में सभी बड़े सरकारी व निजी विश्वविद्यालयों में ये व्यवस्था लागू की जाएगी, अटेंडेंस जो आपकी बायोमेट्रिक होगी। इस समय आपका scholarship की वेबसाइट बहुत ही धीमी चल रही है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे या फेस कर पा रहे होंगे, समस्या काफ़ी समय से आती है। अगले सत्र में भी यही समस्या रही थी, इस सत्र में तो और ज़्यादा समस्या आपको देखने को मिल रही है। धीरे धीरे से इस पर आपको चीज़ें देखने को मिल रही हैं कि नया अपडेट आपको मिल रहा है। आप लगातार उस पर बने रहें, धीरे धीरे से आप अपना फॉर्म एक एक स्टेप करके पूरा करते रहें। आशा करता हूं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट अगले नई जानकारी के साथ। Thank you for watching.